Students, हमारा जो टॉपिक है वो है कॉम्पिटेंसी। जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि कोई भी एविडेंस है उसके करेक्टरिस्टिक्स तीन होने चाहिए। Number one, relevant and material and competency. अब कॉम्पिटेंसी क्या है? कॉम्पिटेंसी रिलेट करती है विटनेस से। विटनेस कौन? जो आंखों देखा वाकया देखता है, जो उस हादसे का विटनेस होता है, जिसने वो सारा कुछ अपनी आंखों से देखा होता है। ये कॉम्पिटेंसी उससे रिलेट कर रही है। ज़रूरी नहीं जिसने वाकया देखा हो वो कॉम्पिटेंट हो तो उसकी कोई ऐसी गवाही से किसी को गलत सज़ा मिल जाए, या उसकी इस तरह के विटनेसेस पेश होने से क्या हो जाए, जो एलिगेशन जिस जो बंदा जिसने जुर्म किया, जो फ्रॉड जो फ्रॉडस्टर है या परपीट्रेटर है, वो आज़ाद हो जाए। सो कॉम्पिटेंट विटनेस किसे कहते हैं हम डिस्कस कर लेते हैं। Competency is usually associated with the ability of witness to comprehend what they saw and what was done and relate that information accurately. ठीक है कि कॉम्पिटेंसी क्या है बेसिकली कि उसने जो वाकया देखा और जो उसने सारा कुछ होते हुए देखा उसको वो लिंक कर सके एक्चुअल में वाकये के साथ ये कैसे हुआ था। अब होता क्या है, कुछ लोग बहुत ज़्यादा एजड होते हैं, उनकी आईसाइट का प्रॉब्लम होता है। हो सकता है किसी ने ऐसा वाकया, जिसने वाकया देखा वो मेंटली जो है वो नॉर्मल ना हो। हो सकता है जिसने ऐसा वाकया देखा जिसके आइज में मसला हो। हो सकता है जिसने इंसिडेंट या एक्सीडेंट होते देखा वो वो जान के उस बंदे को फंसा दे क्योंकि उनकी कोई पुरानी दुश्मनी चल रही थी। तो जो विटनेस होता है वो कॉम्पिटेंट होना और न्यूट्रल होना उसका बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे कि The competency of witness, second paragraph, may be challenged on grounds of lack of mental capacity, that they are lacking knowledge and experience, or that they are elderly suffering from an illness, कि वो बीमार था, बूढ़ा था, या पुअर आईसाइट, मतलब उसकी आंखें कमजोर थी, तो जब वो वाकया ही नहीं देख पाया तो वो फिर उसकी विटनेस का होना बहुत ज़रूरी नहीं है। सो so, आपको क्या है, आप ये देख सकते हैं थर्ड पैराग्राफ में, determining competency of a witness in relation to circumstantial documentary evidence is to go through the legal rules of evidence. ये आपके लीगल रूल्स ऑफ एविडेंस के अंदर लिखा हुआ है। जब आप इसको पढ़ेंगे तो like you will get more clarity. ठीक है, अभी हमने एक देख लिया कि कॉम्पिटेंट कौन है जिसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल है बिल्कुल, उसके आई साइट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेंटली भी ठीक है वो, और उसको सब कुछ ठीक नजर आता। सो, हम ये देख सकते हैं कि First, general rule of competency. Every person is competent to be a witness except as otherwise provided in rules. हर बंदा जो है वो कॉम्पिटेंट है सवाए वो जो कि रीजंस मैंने अभी आपको दी हैं या वो रीजंस जो लीगल रूल्स के अंदर लिखी हुई हैं, फेडरल रूल्स ऑफ एविडेंस, वो जब आप उसको पढ़ेंगे आपको मजीद क्लैरिटी आ जाएगी तो कि कौन से ऐसे लोग हैं जो विटनेस, कॉम्पिटेंट विटनेस नहीं बन सकते। एक वो जो मैंने आपको बताया, कुछ फेडरल रूल्स में लिखे हुए हैं। Second, lack of personal knowledge. General rule of competency तो मैंने आपको बता दिया, सवाए उन लोगों के बाकी सारे कॉम्पिटेंट विटनेस बन सकते हैं। वो नहीं बन सकते जिनको आंखों का मसला है, बूढ़े हैं, बीमार हैं, नॉर्मल नहीं है, वो सारे विटनेस के तौर पे नहीं बन सकते। अच्छा, second, lack of personal knowledge क्या है? इसमें यह बताया जा रहा है कि विटनेस तब तक गवाही नहीं देता या नहीं दी जाती जब तक वो विटनेस वाकई में इतना मटीरियल ना हो। उसकी गवाही तब लाई जाएगी वो इतना मटीरियल है, उसका बोलना या उस विटनेस का इतना होना, मौजूदगी उसकी इतनी मटीरियल है कि उसके बगैर वो केस सॉल्व नहीं हो सकता। अगर एविडेंसेस के ऊपर बेस हो जाता है क्वेश्चन, आपका पूरी इन्वेस्टिगेशन के क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं तो तब तो ठीक है, लेकिन आपको लगता है कि विटनेस का होना बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर ये केस का सोल्यूशन नहीं हो सकता, तो तब फिर विटनेस को लेके आया जाता है। जैसे कि a witness may not testify. Testify का मतलब होता है गवाही देना या हाजिरी खुद आना। A witness may not testify to a matter unless evidence is introduced. जो वो एविडेंस देना जा रहा है वो सफिशिएंट है to support a finding that a witness has personal knowledge of the matter, कि उसके पास, विटनेस के पास उस केस की सफिशिएंट इंफॉर्मेशन है जो कि वो कोर्ट में दे सकता है और वो उसकी काफी ज्यादा, मतलब उसकी गवाही से असिस्टेंस हो जाएगी केस को रिजॉल्व करने में। सो, अभी हमने देखा कि जो विटनेस है वो कॉम्पिटेंट होना चाहिए। कौन से विटनेसेस कॉम्पिटेंट नहीं होते वो हमने डिस्कस कर लिया, और उनका गवाही देना किन सूरत में बहुत ज़रूरी है। जब तक उनके पास मटीरियल एविडेंस नहीं है तब तक ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आज उनके पास वाकई में इस तरह की कोई इंफॉर्मेशन है तो वो कोर्ट में अपना एज अ विटनेस के तौर पे जा सकता है गवाही देने के लिए और एविडेंस को प्रोड्यूस करने के लिए, ताकि आपकी इन्वेस्टिगेशन सक्सेसफुली सॉल्व हो जाए।